वेल्कम बैक तो माई टूब चुन पेपर हैकर कैसे हैं आप सभी लोग आई हो अच्छ होंगे और आज की देखने वाले हैं 2022 में आने वाले कोजिशन मिटा ठीक है कोजिशन को याद करके आप 90% लाएंगे कुछ बाहर नहीं जाएगा आपने अभी तक हमारे युट्यूट पेपर हैकर को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी कर लो और दोस्ते को अभी शेयर कर दो ज्यादा से ज़्यादा अभी शेयर करोगी आप ठीक है यहां देखो को ल 22 में आने वाले कोशन की बात करने वालो इतने कोशन आप याद करके 90% प्लस लाने वाले मतलब कि आप टॉप वन होगे मैं आपसे बादा कर सकता हूं एक भी कोशन वहर नहीं जाएगा सारे कोशन यहीं से आएंगे बस आप इन कोशनों को पढ़ लो याद कर लो अच्छी होता है यह Most important है आप इसको पढ़ेंगे पहला कोशन उसके बाद में यह पर इभास है छोटी छोटी होती है सॉंट में देखने विफ्यक्रेजी आप इसको पढ़ लेजे इसको फोड़े के तीब्रता आ क्श. पर इस्तित किसी बिंदू पर विद्धु छिद्र की तीब्रता अक्षिय और अनुधरी इस्तती में यह कोशन याद कर लेना बाकि इसको छोड़ देना मैं आपको छोड़ वार यह मौस्ट इंपूटेंट है जो आपके पेपर में 100% यही आएंगे कुछ भी बाहर नहीं जा करते हैं मैं आपसे बादा कर सकता हूं कि आपको टॉब करना है आपकी 2022 के अग्जाम में ठीक है आप देखू यहां पार्ट टू में हमें क्या क्या पढ़ना है धरीता आम जो कह सकते हैं बैदुत विभव और धरीता का नाम हो जाएगा इसमें बूला गया है बैदुत वि अब जो बॉक्स में बंद कर रहो बस बही पढ़ो गया बाकी कुछ नहीं पढ़ोगे याद रखने ना ठीक है अब यहां कह रहा है देखो यह विभव की बारें पूछ रहा है तो यहां देखिए अनुधरी चोड़ मैं इसमें छोड़ दीजिए पोजिशन इसको छोड़ लगया आबेप ज़ह सकते हैं कंदृत की ऊर्जा क्या होती है इसको पढ़ लेना ठीक है और इसमें बूला गया है कि वेद्दो द्रब के औक्चिये रेखा पर इस ते बिंदू पर बेदेव इसको पढ़ लिना स्कॉशन को मॉस्ट इंपोडOoh है उसके बाद में आता है समांतर प्लेटे संगंतर की धरीता का निगमन यह इसमें आप इतना कोशल पढ़ेंगे बस इतना आपको पढ़ना है अब चैप्टर खतम होगे अब दूसरा अब तीसरे चैप्टर पर टिक लगाएंगे विटा क्या क्या पढ़के जाना है 2022 के एक् ते काई दो पह।ंचके धर की चैप्टर में पढ़ना हैं तेको यहाँ को लागम है बैदुत धरा की परिवहासा थिकर और अजोग हो बेग और विभव मापी को याद करेंगे बाकि आप इसमें कुछ नहीं देखेंगे अब चैप्टर नंबर चार में आजाईए चैप्टर नंबर चार में आप क्या पढ़ेंगे अब तक आपने चल को सब्सक्राइब नहीं किया तो कर लीजिए वीडियो को लाइक कर यहां गतीमान आभिश की बात करने वाला यहां बोला गया है च्मकी छेत्र बारे में बायो सेवर्ड के नियम की परिभासा बायो सेबर की नियम और क्या रहा बिरतिकार धारावाही कुंड़ि के बारे में लच बल क्या होता है most important है दो समांतरं तारों की बारे में छोड़ चोड़ देना इसको मत पढ़ना उसके बाद में चोग कुंडली की धारमापी का सिद्धानत आपको यह पढ़ लेना है ठीक है चुड़बा रहा हूं बही बता रहा हूं जो नेक्स पॉशन को देख लीजिए हाँ बुलागाए लैसन पांच में चैप्टर नमर पांच में देखेंगे बिद्धोचिंबक की परिभासा और उसके अभयब के बारे में पढ़ेंगे चुमक की परिभासा नीती कोड़ क्या होता है और दिखपाद का कोड़ क्या होता है अ ओरिंग नियम के बारे में स्ववर परत्वए पड़ान के बारे मेंisseं पलए ऐसे उत्पति कईशी हो फिसके बाद में ważne में तो में और छोड़ेंगे उसके बारे में के साथ में आ जाएंगे पृतिवर्ति ध्हारा में कहिसके हैं और प्रितिवर्ति धारा का रिकरमान इसको छोड़ दीजिए गया और बर्गमाद मूलमान को याद कर लेना और डाइनमो का सिध्धान्त आप पढ़ लेंगे डाइनमो का सिध्धान्त मोस्ट इंपूर्टेंड डाइनमो का सिध्धान्त चोक कुंडली को पढ़ लेना टांसपर विद्च्मा के तरंगे स्पैक्टरम की व्याख्या के बारें पढ़ लेना और बाकिया ओने तरंग इसके गुणों के बारें छोड़ देना हैं बस मैक्समिल की सम्हीं कर तरंगिब सिर्फिंपोंट व्लगा देना उसके में है हमारा देखो लैसन आजाता है नमा अब लमा लैसन में क्या है देखो क्रांती कोड क्या होते हैं लैंस क्या होता है न्यूटन के सूत्र प्रेजम क्या होता है प्रधानता क्या होती है दस्टी दोस क्या होते है निकट दस्टी दोस दूर दस्टी दोस इसको पढ़ेंग लेंस का सुद्र का निगमन को देख लेना एक बार हो सके तो बरना कोई दिख्कत नहीं है कि आपको इसके अत्वा में कोश्चन आएंगे आपको कर सकते हैं बस यह देखेंगे पिरकास विवरतन क्या होता है हो सके तो इसको पढ़ लेना बाकि इनको छोड़ देना है और नीची हमें जाना है और देखो एकल जिरी पर विवरतन रूपी हो सके तो याद हो जाएगा और नहीं भी आपको फस्ता है तो आधे को एक कोश्चन मानलों को अब को नहीं आ रहा है तो आपको उसको बना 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 के और देना याद है तो आप बना बना के अच्छोड़ के नहीं आना रहे स्वत यहां देखो कहा रहा है विक्रण और द्रभी के आपकी बारे में ग्यारवे चैप्टर पहुंच जाई है यहां बोला देखो कह सकते हैं द्वैंत प्रिक्रिया क्या होती है इसको छोड़ दीजिए देहली आवर्तिस मौस्ट इंपूर्टेंट डेहली तरंग धरी के बारे मे उसके बाद में परमाड़ू बार में चैप्टर में आ जया रहसे हैं कि भूरे में को चोड़ा उसके बाद में यहां देखिए तरंगार क्या होते है तरंगार की बारें पढ़ लेना सुँरी यह तो मैंने आप को देखो 10 चैप्टर में पहले करा चुक हो तो यहां च्होड़ देना है क्योंकि हमने यह 10 आप लिया है अब यहां देखो तर्मा चेप्टर में यह दिखो परमाडु क्र्मां क्या होते हैं द्रमान संक्या को छोड़ दिजीएगा नाभीक की बंधन उर्जा को याद कर लेना ना भी की विखंडन और नाभी के सल्डेन most important है समर्थानिक संभाद है और समिर्टिक की परिमासा को देख लेना दर्मान उर्जा का सलक्षर नियम याद कर लेना बाकि इसको छोड़ दे रहा है उसके बाद में चौद में चैप्टर में जाएंगे है उसके बार में हम नीचे जाएंगे सौल सेल क्या होता है आप इसको पढ़ेंगे एन पी एन पी संदी डायोट और एन पी एन संदी डायोट के बारे में पढ़ेंगे बाकि इस सब को छोड़ देंगे ठीक है अब यह था कोशन 2022 में आने वाली कोशन जो मैंने आपको पूरा कम्प्लिटली करा दिया 13 चैप्टर थे 13 चैप्टर के बारे में आप इतना पढ़ेंगे फिजिक्स में बाकि आप कुछ नहीं देखेंगे तो ज्यादा से ज्यादा वीडियो को शेयर कर देना कोई दिख करते हैं मैं आपसे बादा करता हूं कि यहां से बाहर कुछ नहीं का इंटर में 2000 वाइस में आने वाले कोशन है बस इतना आप याद कर लिजिए बाकि कुछ पढ़ने की जुरूत नहीं है थैंक्यों फॉर परचीज वीडियो बाई बाई चैल को सब्सक्राइब कर लेना और 90% प्लस आपकी फसेंगे मैं आपसे बादा कर सकता हूं और बाई बाई